बच्चों नमस्कार, Gyansindhu Coaching Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। माखनलाल चतुर्वेदी का जीवन परिचय आज लेकर के आए हैं। इनकी कृतियों पर भी हम प्रकाश डालेंगे और अंत में आपको बताएंगे ट्रिक, इनकी रचनाओं की ट्रिक भी हम लेकर के आए हैं। एक बार सभी को शेयर कर दीजिए और एक बार सभी को जोड़ लीजिए, लाइक कर दीजिए जितने लोग जुड़े हुए हैं तो अच्छा लगेगा। और स्टार्ट कर दूंगा मैं इस सेशन को, ठीक है। आज कम ही बच्चे हैं, पता नहीं कहाँ रह जाते हैं। चिंता करने की बात है भैया, अभी मार्च अप्रैल में, मार्च में आपका एग्जाम हो जाएगा, फिर भी किसी को चिंता नहीं है किसी बात की। अच्छा है, चलो मैं स्टार्ट करता हूं, मैं अपना धर्म नहीं भूलता हूं। माखनलाल चतुर्वेदी जानते हो, सबकी कमेंट लास्ट में पढ़ेंगे हम, सबकी कमेंट लास्ट में पढ़ेंगे। माखनलाल चतुर्वेदी का जन्म 4 अप्रैल सन अठारह सौ नवासी, यानी आप जानते हैं अठारह सौ नवासी में जयशंकर प्रसाद जी का भी जन्म हुआ था। तो जब जयशंकर प्रसाद जी का जन्म हुआ था तभी माखनलाल चतुर्वेदी जी का भी जन्म हुआ था। तो 4 अप्रैल सन अठारह सौ नवासी ईस्वी में बावई ग्राम में, कहाँ हुआ था? बावई ग्राम में। और ये बावई ग्राम है कहाँ? ये जिला होशंगाबाद और मध्य प्रदेश में है। जिला होशंगाबाद मध्य प्रदेश के बावई नामक ग्राम में हुआ था माखनलाल चतुर्वेदी जी का जन्म। माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि हैं। माखनलाल चतुर्वेदी जी ने पुष्प की अभिलाषा लिखी, माखनलाल चतुर्वेदी जी ने जवानी लिखी, माखनलाल चतुर्वेदी जी ने देश को जगाने का काम किया। तो वही थे माखनलाल चतुर्वेदी जिन्होंने राष्ट्रीय आंदोलनों में भाग लिया, जो गांधीवादी नेता थे। माखनलाल चतुर्वेदी का जन्म तो आप समझ गए 4 अप्रैल सन अठारह सौ नवासी को हुआ था। कब हुआ था? 4 अप्रैल, ध्यान से सुनिए, 4 अप्रैल, याद रखिए 4 अप्रैल कब? अठारह सौ नवासी, 4 अप्रैल सन अठारह सौ नवासी, one eight eight nine ईस्वी में कहा हुआ था? बावई नामक ग्राम में। कहा? बावई नामक ग्राम में। जिला था कौन सा? होशंगाबाद। और ये प्रदेश कौन सा? मध्य प्रदेश था। और, और आपका वो देश कौन सा? तो ये हिंदुस्तान था। इनके पिता का नाम पंडित नंदलाल चतुर्वेदी था। क्या था? पंडित नंदलाल चतुर्वेदी इनके पिता थे। कौन थे? पंडित नंदलाल चतुर्वेदी इनके पिता थे। प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद, प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद विभिन्न भाषाओं का घर पर ही अध्ययन किया। हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, फारसी, संस्कृत आदि विभिन्न भाषाओं का घर पर ही अध्ययन किया। इन्होंने अध्यापन कार्य भी किया। अध्यापन का मतलब है टीचिंग वर्क, ठीक है, अध्यापन कार्य भी किया इन्होंने, पढ़ाया भी, ठीक, पढ़ाया भी।
तो अध्यापन कार्य भी किया एवं सन 1913 ईस्वी में, यानी अठारह सौ नवासी में पैदा हुए और 1913 तो नवासी और एक नब्बे और दस तो ग्यारह तेरह चौबीस वर्ष की आयु में, उन्नीस से उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में चौबीस वर्ष की आयु में प्रभा, प्रभा क्या थी? एक पत्रिका थी। तो प्रभा नामक मासिक पत्र में, मासिक पत्र मतलब मासिक पत्रिका में इन्होंने संपादकत्व संभाला, यानी कि मासिक पत्र प्रभा का भी संपादन किया। ठीक, फिर गणेश शंकर विद्यार्थी एक थे, मान लो इनके गुरु थे गणेश शंकर विद्यार्थी, इनके गुरु थे गणेश शंकर विद्यार्थी। अच्छा, आपकी कमेंट पढ़ते देखते हैं, आप आवाज क्लियर आ रही है? एक बार बताइए आवाज क्लियर आ रही? सभी को गुड मॉर्निंग है। शेष मनी, अनुराग कुशवाहा, संजू गोयल, देवांश यादव, फैजान खान, सबको गुड मॉर्निंग है। एक बताइए आवाज आ रही है क्लियर? आवाज क्लियर आ रही है? चलो ठीक है। हाँ, तो हम बता रहे थे आपको गणेश शंकर विद्यार्थी से अभिप्रेरित होकर के, यानी गणेश शंकर विद्यार्थी एक प्रकार से आप समझ लीजिए गुरु थे, किसके? माखनलाल चतुर्वेदी जी के। तो गणेश शंकर विद्यार्थी से अभिप्रेरित होकर के राष्ट्रीय आंदोलनों में भाग लिया, साहचर्य था उनका, उनका साथ था। ठीक, 1943 ईस्वी में हिंदी विश्वविद्यालय ने इनको डीलिट की उपाधि दी। क्या दी? डीलिट की उपाधि। किसने दी? हिंदी विश्वविद्यालय ने। ठीक ठीक, हिंदी के लिए विश्वविद्यालय ने इनको, अच्छा सॉरी सॉरी 1943 ये कट गया। 1943 में क्या हुआ था? हिंदी साहित्य सम्मेलन के अध्यक्ष हुए थे। क्या हुआ था? एक बार फिर से सुनिए, 1943 ईस्वी में हिंदी साहित्य सम्मेलन के अध्यक्ष बने थे। हिंदी साहित्य सम्मेलन कहाँ था? प्रयाग में हुआ था। तो वहां के साहित्य के साहित्य सम्मेलन के अध्यक्ष बने थे हिंदी साहित्य सम्मेलन के 1943 में। और प्रयोगवाद का जन्म भी 1943 में हुआ था, यानी कि प्रथम तार सप्तक का प्रकाशन भी 1943 में हुआ था। उसी 1943 ईस्वी में हिंदी साहित्य सम्मेलन के अध्यक्ष बने थे कौन? माखनलाल चतुर्वेदी जी ने। फिर विश्वविद्यालय ने इनको डीलिट की उपाधि दी, ठीक है, डॉक्ट्रिन ऑफ लिटरेचर, तो डीलिट की उपाधि दी। और भारत सरकार ने इनको पद्म भूषण दिया, पद्म भूषण से अलंकृत किया, ये पुरस्कार इनको मिले, डीलिट तो मिली और साथ में पद्म भूषण भी इनको मिला, अलंकृत हुआ। साहित्य सेवा में भी संलग्न, साहित्य सेवा में संलग्न पंडित माखनलाल चतुर्वेदी जी 30 जनवरी सन 1968 ईस्वी को, ठीक है, 30 जनवरी सन 1968 ईस्वी को हमें, हम सबको इस संसार को छोड़कर स्वर्गवासी हो गए, यानी कि पंच तत्व में लीन हो गए। कब? 30 जनवरी सन 1968। तो याद रखिए, चार, चार को, चार क्या था? 4 जनवरी थी, 4 अप्रैल थी, ठीक है, 4 अप्रैल, 4 अप्रैल और 30 जनवरी, 4 अप्रैल अठारह सौ नवासी, ठीक है, चार अप्रैल अठारह सौ नवासी और 30 जनवरी 1968। तो ये इनके डेट याद रखिए, चार अप्रैल अठारह सौ नवासी को जन्म हुआ था, 30 जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ को मृत्यु हो गई थी, ठीक। हाँ चलिए कृतियां देखिए, अभी ट्रिक बताएंगे हम कृतियों की। कृतियां मतलब रचनाएं। अपनी कविताओं में राष्ट्रीयता का समर्थन करने वाले माखनलाल चतुर्वेदी जी की रचनाएं निम्नवत हैं। हेम किरीटिनी, हेम तरंगिणी, माता, युगचरण, समर्पण, वेणुलो गूंजे धरा, चिंतक की लाचारी, आत्मदीक्षा, साहित्य देवता। ठीक है, एक बार फिर से रचनाएं सुनिए। हेम तरंगिणी, हेम किरीटिनी, माता, युगचरण, समर्पण, वेणुलो गूंजे धरा, चिंतक की लाचारी, आत्मदीक्षा, साहित्य देवता। इसमें से साहित्य देवता इनकी गद्य काव्य की कृति थी और चिंतक की लाचारी और आत्मदीक्षा ये इनके भाषण के संग्रह थे। और हिम किरीट हिम तरंगिणी पर माखनलाल चतुर्वेदी को साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। ठीक है, साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। एक रचना हित तरंगिणी है, हित तरंगिणी कृपाराम की है, याद रखिएगा, हित तरंगिणी कृपाराम की है। ये एक नंबर में प्रश्न पूछा जा सकता है। हिम तरंगिणी और हिम किरीटनी माखनलाल चतुर्वेदी की है और हिम तरंगिणी हिम किरीटनी माखनलाल चतुर्वेदी की है तथा हित तरंगिणी कृपाराम की है। तो ये हम आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जब भी पूछेंगे जरूर ये वाला क्वेश्चन पूछेंगे। अब ट्रिक ले लीजिए। ट्रिक क्या है? ट्रिक ये है, एक बार शेयर कीजिए सभी लोग, जोरदार जोरदार शेयर कीजिए। हिम हिम माता युगसम वेणु, हिम हिम माता युगसम वेणु, हिम हिम माता युगसम वेणु, चिंता हुई आत्मा सहित। हिम हिम माता युगसम वेणु, चिंता हुई आत्मा सहित। याद रखिए, हिम हिम माता युग सम वेणु, चिंता हुई आत्मा सहित। हिम हिम माता युग सम वेणु, चिंता हुई आत्मा सहित। हिम हिम माता युग सम वेणु, चिंता हुई आत्मा सहित। ये ट्रिक याद रखिए, हिम हिम माता युग सम वेणु, चिंता हुई आत्मा सहित। याद हो गया होगा ना आपको, हिम हिम माता युग सम वेणु। साथ में बोलिए, हिम हिम माता युग सम वेणु, चिंता हुई आत्मा सहित। एक बार फिर बोलिए, हिम हिम माता युग सम वेणु, चिंता हुई आत्मा सहित। हिम हिम माता युग सम वेणु, चिंता हुई आत्मा सहित। हिम से हिम तरंगिणी, हिम से हित, हिम तरंगिणी, हिम किरीटिनी, माता से पूरा का पूरा माता, युग से युग चरण, ठीक है, समर्पण, वेणुलो गूंजे धरा, चिंता की लाचारी, चिंतक की चिंता से चिंतक की लाचारी, और आत्मा से आत्मा दीक्षा, ठीक है, आत्मा से आत्म दीक्षा, ठीक, सहित से साहित्य देवता, सहित से साहित्य देवता, ठीक। तो ये हुई काटिए, बाकी सब रचनाओं के नाम हैं, ठीक। हेम तरंगिणी हिम किरीटिनी माता युग चरण समर्पण वेणुलो गूंजे धरा चिंतक की लाचारी आत्मदीक्षा साहित्य देवता, ठीक, समझ में आया? एक बार फिर से रचनाएं सुनिए। हिम तरंगिणी हिम किरीटनी माता युग चरण समर्पण वेणुलो गूंजे धरा चिंतक की लाचारी आत्मदीक्षा साहित्य देवता, गद्य काव्य कृति है, ठीक। चलो अब अपनी अपनी कमेंट कीजिए भाई, अपनी अपनी कमेंट कीजिए। आज कम ही लोग जुड़े हैं, पता नहीं क्यों। भारत में रहने के लिए बहुत आवश्यकता है तथा देश को बढ़ाने के लिए आप बहुत महान हैं, इसलिए सर मैं आपको तहे दिल से धन्यवाद देता हूं। बलबीर कुमार यादव जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी है कि आपने कम से कम इस लायक हमें समझा इस बात को कहने के लिए। चलिए एक बार शेयर कर दीजिएगा सभी को, ताकि ये हिंदुस्तान की हिंदी हिंदुस्तान के सर्वत्र कोने कोने में फैल जाए। इसलिए आपको हिंदी माता की अगर सेवा करनी है तो इसको शेयर करना आवश्यक है। हर जगह हर ग्रुप में आप डालिए, ठीक है। अच्छा, गुड मॉर्निंग पवन यादव जी। अनिरुद्ध कुमार जी कह रहे हैं, अनिरुद्ध कुमार, हाँ मैं आपके चरणों में बार बार सुबह सुबह प्रणाम करता हूँ। आप हिंदी और क्या बता रहे हैं, साढ़े नौ बजे, ठीक है। चलिए, और किसी की कोई प्रश्न हो तो आप पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक दो प्रश्न जो फंसते चले जाएं, आप जब पढ़ाई करें कुछ दिक्कत हो तो आप जरूर कमेंट में हमको बताइए, ठीक है। हमें जरूर कमेंट में बताइए कि क्या दिक्कत है। शेयर कर दीजिए सभी लोग। तो एक बार ट्रिक आप देख लीजिए। हिम हिम माता युगसम वेणु चिंता हुई आत्मा सहित, हिम तरंगिणी, ठीक है, हिम तरंगिणी हिम किरीटिनी माता युगचरण समर्पण वेणुलो गूंजे धरा चिंतक की लाचारी आत्मदीक्षा और साहित्य देवता, ये किसकी है? माखनलाल चतुर्वेदी की। अगर आपसे पूछ लिया जाए प्रभा पत्रिका से कौन जुड़े थे, तो प्रभा से माखनलाल चतुर्वेदी जुड़े थे। 1913 ईस्वी में प्रभा का संपादन किया था माखनलाल चतुर्वेदी जी ने, ठीक है। एक कालू राम भी थे प्रभा में, लेकिन आप माखनलाल चतुर्वेदी दिखिए जाए देखिएगा, ठीक है। चलो, और किसी को क्वेश्चन पूछने नहीं है तो फिर हम बंद करते हैं आज का प्रोग्राम। अच्छा बताइए, तो हिम हिम माता युगसम वेणु चिंता हुई आत्मा सहित, शायद आपको याद हो गया होगा, ऐसा विश्वास है। अगर याद हो गया तो बताइए। हाँ साढ़े नौ बजे से कर दीजिए। अभी तो फिलहाल आप साढ़े सात से, आप साढ़े नौ बजे बाद में देख लीजिएगा, ठीक है, वीडियो कहीं जाएगा नहीं, आपको मिल जाएगा, ठीक। तो साढ़े नौ बजे जिसको जिस टाइम समय मिल जाए, जब भी समय मिल जाए वो देख, सिलेबस सीरियल से पूरा करता रहे, क्योंकि यहाँ पर अभी आप मान चलिए पंद्रह सितंबर तक, हाँ अरे सही बात देवांश यादव जी बहुत अच्छे, आप भी। कफन जो है इसका फल रामचंद्र शुक्ल के, इसमें थोड़ा ये बताइए कि इसमें किस बात पर जोर दिया है, उसका उसमें क्या दर्शाया गया है सर बलबीर कुमार। कफन क्या है भैया? कफन तो मुंशी प्रेमचंद जी की रचना है, है ना, या तो आपने लिखने में कुछ गलती की है। कफन तो मुंशी प्रेमचंद जी कसम, कफन में घीसू और माधव हैं, जिसमें एक मजदूर वर्ग की लाचारी, व्यवस्था, आलस्य एवं अकर्मण्यता का दर्शन हुआ है, ठीक है। वो घीसू और माधव आलस्य, आलसी व्यक्ति होते हैं। याद हो गया? अरे अनिल कुमार जी याद तो हो ही जाएगा। तभी शंकर जी अंग्रेजी पढ़ाएंगे भैया, पढ़ाएंगे, अंग्रेजी पढ़ाएंगे। हाँ उसमें देखो कफन में, अच्छा अच्छा तो बताइए बताइए अनिरुद्ध कुमार जी क्या है, जितना पढ़ा याद होगा, याद हो गया। एक बार फिर से हम बता रहे हैं, माखनलाल चतुर्वेदी का जन्म चार अप्रैल सन अठारह सौ नवासी ईस्वी में होशंगाबाद में हुआ था। बाबई नामक ग्राम में हुआ था, जिला होशंगाबाद था, मध्य प्रदेश था। पिता पंडित नंदलाल चतुर्वेदी थे। प्राइमरी की एजुकेशन घर पे हुई, है ना। आज क्लास के लिए धन्यवाद देवांश जी। प्राइमरी एजुकेशन घर पे हुई, बाकी अन्य भाषाओं का ज्ञान इन्होंने पढ़ करके, हाँ हिंदी के हल करने के लिए पीडीएफ भेजते रहिए, बिल्कुल भेजते रहेंगे, हल कर जो जो भी हल है भेजते रहेंगे भाई। तो हाँ मस्त क्लास है। चलिए मनोज कुमार जी, तो माखनलाल चतुर्वेदी अन्य भाषाओं का इन्होंने स्वाध्याय से अध्ययन कर लिया, याद कर लिया, अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू, फारसी आदि भाषाओं का अच्छा ज्ञान प्राप्त करके इसके बाद जो है ये अध्यापन कार्य भी इन्होंने किया। अध्यापन कार्य के बाद जो है ये राष्ट्र हिंदी साहित्य सम्मेलन के अध्यक्ष भी बने रहे और उसके साथ, अच्छा चलिए चलिए भाई धन्यवाद। कक्षा बारह शेयर करेंगे और आपको आपसे जुड़ जाएंगे सर, मैं वादा कर, अच्छा ठीक है ठीक है, बारह शेयर करना। अनिरुद्ध कुमार आप बारह में हैं? हाँ तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं तो व्हाट्सएप पे चैट कीजिएगा, हम वहां पे लिंक देंगे, आप वहां से जुड़ जाइएगा। फिर क्या हुआ था, साहित्य सम्मेलन के अध्यक्ष पद को अलंकृत किया था। फिर क्या हुआ था, फिर डीलिट की उपाधि इनको मिली थी, भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण पुरस्कार मिला था। फिर उन्नीस सौ कब? उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में इनका देहावसान हो गया था, चार जनवरी, ठीक है। क्या जनवरी थी, क्या जनवरी थी ये भूल गया, तीस जनवरी सन उन्नीस सौ अड़सठ में इनका देहावसान हो गया था। और इनकी हम बता ही दिए हैं। हाँ सर, हम क्लास बारह में हैं, ठीक है, बिल्कुल अच्छे, देखते रहिए, ठीक है। WhatsApp number double eight seven four seven two double five one four. हाँ माइंडेड शिवम, आप तो बारह में हैं, दस में हैं, अरे लेट में क्यों आते हो भैया? सात तीस से क्लास होती है, सात तीस पे आ जाइएगा सभी लोग, आ जाया करिए। लेट आए हैं तो आप इसको दोबारा देखिएगा इस वीडियो को, ठीक है। हम पढ़ा चुके हैं, दो बार इसको रिपीट कर चुके हैं आपके क्लास को, ठीक है। माखनलाल चतुर्वेदी के जीवन परिचय को कल हम माखनलाल चतुर्वेदी द्वारा रचित पुष्प की अभिलाषा की व्याख्या बताएंगे। आप सभी को जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।